हेलो दोस्तों, तो फाइनली SSC CGL 2021-22 का नोटिफिकेशन आ गया है। जैसा कि कैलेंडर में कहा गया था कि तेईस तारीख को आएगा, तो आज तेईस दिसंबर है और आज फाइनली ये नोटिफिकेशन आ चुका है। तो आइए देखते हैं कि आखिर फॉर्म भरना कब से शुरू होगा, ऑनलाइन पेमेंट कब होगी, वगैरह वगैरह। जो डेट सबमिशन है ऑनलाइन एप्लीकेशन का वो तेईस बारह यानी कि आज तेईस दिसंबर दो हज़ार तेईस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस से लेके तेईस जनवरी 2022 तक इसका डेट है, किस चीज़ का, ऑनलाइन सबमिशन का। और उसी दिन आप जो है रिसिप्ट ले सकते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए, यानी कि प्रिंट आउट कर सकते हैं। ऑनलाइन जो पेमेंट है आप पच्चीस तारीख तक कर पाएंगे। अगर आपको चालान के थ्रू करना है तो वो आप छब्बीस तारीख तक प्रिंट कर सकते हैं और आके आ, फिर उसको बैंक में जाके सत्ताईस तारीख तक वो कर सकते हैं, आप पे कर सकते हैं चालान के थ्रू। अच्छा, एप्लीकेशन का अगर करेक्शन है, पेमेंट वगैरह में कुछ करेक्शन है, वो अट्ठाईस तारीख तक होगा। अट्ठाईस तारीख से लेके एक फरवरी तक होगा, वो कि यहाँ पे दिया हुआ है। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है टायर वन का वो अप्रैल में दिया गया है, पर इसकी कोई गारंटी नहीं है कि कब लिया जाएगा, बट होपफुली अगर अप्रैल में ले लिया जाए तो अच्छा है। टायर टू का तो कोई गारंटी नहीं है अभी। और भी जो इम्पोर्ट इम्पोर्टेंट जानकारी है वो आपको मैं बता देता हूँ। ये सारे इसके इतने पोस्ट्स हैं और पोस्ट की जो कौन सी मिनिस्ट्री से हैं, फिर पोस्ट का जो क्लैरिफिके क्लासिफिकेशन क्या है, बी है, सी है, डी है, कौन सी गैजेट की यानी कि कौन सी ग्रुप की है, वो सारी चीज़ें दी हुई है यहाँ पे। Assistant audit officer grade B का है और अठारह से तीस साल एज लिमिट है। इस तरह से आप पूरे के पूरे जो है लिस्ट को देख सकते हैं। telegram channel का लिंक दे दिया जाएगा डिस्क्रिप्शन में और आप वहाँ से ये एप्लीकेशन को देख सकते हैं। हम आते हैं मेन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस पे। तो ये है एज लिमिट। रिमार्क्स ये देख लीजिए आप एक बार स्क्रीन को पॉज करके, क्योंकि अगर मैं पढ़ूंगा तो वीडियोस बहुत सारी लंबी बन जाएगी। ये है ओबीसी और ये एज एज रिलैक्सेशन जो है किस किस कैटेगरी को कितना कितना मिला हुआ है वो आप देख सकते हैं। चलिए अब आते हैं हम एप्लीकेशन फ़ी की ओर। तो एप्लीकेशन फ़ी जो है वो सौ रुपये रहेंगे, ठीक है। यहाँ पे भी कुछ मॉडिफिकेशन एंड करेक्शन के चार्ज हैं, वो भी आप देख लें। टू हंड्रेड रुपीज़ हैं मॉडिफिकेशन के, यूनिफॉर्म करेक्शन के। और अगर रीसबमिटेड किया गया, मॉडिफाइड किया गया you know for the first time, तो फिर उसके लिए फ़र्स्ट टाइम के लिए दो सौ है। लेकिन अगर आप दोबारा करते हैं तो उसके लिए आपको पाँच सौ पे करने पड़ेंगे दूसरी बार करेक्ट करने के लिए। ये रहे कुछ आपके एग्ज़ाम सेंटर्स और उसके रीजनल ऑफिसेस और उसके वेबसाइट्स। ये आपको मैं बोलूँगा कि आप pdf में पढ़ लो तो बेटर रहेगा। एग्ज़ाम जो है आपकी वो फोर टायर में ली जाएंगी, चार स्टेप्स में। पहला है सी बी टी वन, फिर होगा C B T two. C B T T में पेन एंड पेपर मोड होगा, डिस्क्रिप्टिव होगा, वहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा, समझाना पड़ेगा, एक्सप्लेन करना पड़ेगा चीज़ों को। टायर फोर में देखिए आप कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट और डाटा एंट्री स्किल टेस्ट, जो भी आप आपके ऊपर अप्लीकेबल होगा, दोनों में से कोई एक टेस्ट लिया जाएगा आपका।
आप सब्जेक्ट देख लें और किस सब्जेक्ट पे कितना मार्क्स जाता है वो भी देख लें। ये टायर वन का है, पेपर वन, यहाँ पे जनरल इंटेलिजेंस है, जनरल अवेयरनेस है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है, इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन से कितने क्वेश्चन आएंगे, पच्चीस क्वेश्चन आएंगे पचास नंबर के। फिर पेपर टू में क्वांटिटेटिव एबिलिटीज़ हैं, पेपर टू में इंग्लिश एंड लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन है, पेपर थ्री, पेपर फोर, चारों के चारों चीज़ें एक्सप्लेन की हुई है यहाँ पे अच्छे से, you can see on the screen. Besides यहाँ पे टायर थ्री, उसके बारे में तो अभी नहीं जानना है हमें। तो यहाँ पे नीचे आपका एनेक्शर थ्री में प्रोसीजर दिया हुआ है ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करने का कि कैसे कैसे आपको करना है। तो पहले आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है, अगर आप ऑलरेडी कर चुके हो तो आपको करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये आपका वेबसाइट है S S C dot N I C dot in में, वहाँ पे आप जाके पहले रजिस्टर कर लें, उसके बाद आपको फिर इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है। आपको अगर इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने जाओगे वहाँ पे इस तरह का कुछ पेज आएगा जहाँ आपके आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन दी जाएंगी, ठीक है। और आपको सारे के सारे इन्फॉर्मेशन इस तरह से फिलअप कर लेने हैं। ये फिलअप करने के बाद आपको सेव करना है। सेव करने के बाद फिर नेक्स्ट पेज आएगा, फिर आपको वहाँ से सेव करके फिर नेक्स्ट में जाना है। मेक श्योर कि आप जितनी भी इंफॉर्मेशंस देना वो हंड्रेड एंड परसेंट ट्रू हो। एक बार क्रॉस चेक कर लें टाइप करने के बाद, क्योंकि कभी-कभी टाइपिंग में ही प्रॉब्लम हो जाती है। उसके बाद डिक्लेरेशन में नीचे अग्री करके फिर यहाँ पे फाइनल सबमिट कर देना है और एक ड्राफ्ट जो है प्रिंट आउट कर लेना है उसका। उसके बाद हमें पेमेंट मोड में जाना है, वहाँ से पे करना है पैसे, एंड आपका एप्लीकेशन हो गया, ठीक है जी। और बाकी इसमें जो भी इंफॉर्मेशंस हैं, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, एक बार और फिर से क्रॉस चेक करने के लिए दिया जाएगा, वैसे आप उसको एक बार फिर से क्रॉस चेक कर लेना, फिर आप पेमेंट कर सकते हो। बिसाइड्स ये सारी चीज़ें अच्छे से आप एक बार एप्लीकेशन खोल के पढ़ लो। एप्लीकेशन आपको मेरे टेलीग्राम आईडी पे मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो कि फ़ोटोग्राफ कितने साइज़ में चाहिए, सिग्नेचर कितने साइज़ में चाहिए, वो मेक श्योर आप अच्छे से कर लेना। ऑनलाइन ऐसे आती हैं बहुत सारी वेबसाइट जहाँ पे आप कंप्रेस कर सकते हो, तो उसके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और फ़ोटोज़ स्पेसिफिकली, फ़ोटोज़ इस तरह के एक्सेप्टेबल हैं, बाकी इस तरह की चीज़ें जो हैं वो एक्सेप्टेबल नहीं है, जो कि आपको यहाँ पे एग्जांपल्स के साथ दिखा दिए गए हैं। मेक श्योर आप चश्मा का यूज़ ना करें, मेक श्योर आपके चेहरे और आपके कंधे जो हैं वो थोड़े अच्छे से दिखें, दैट्स इट। टोपी, चश्मा और ये इधर उधर फ़ोटोज़ ऐसे यूज़ ना करें, इस तरह के फ़ोटोज़ का इस्तेमाल करें। Thank you very much. आपको आने वाली वीडियोज़ में और भी इन्फॉर्मेशन दी जाएंगी, तब तक हमारे साथ बने रहें। Learn English with Javed, signing off.